हालो फ्रेट श्वाइल का बिक्टमेश यानिल आजके इस वीडियो में बहुती खुबसुरत फ्लावर लटकर के साथ इस जिजार को क्रियेट करेंगे तो चलिए फटा फटा फट से इसको बढ़ना स्टार्ट करते हैं पहले बॉर्डर तयार करेंगे बॉर्डर तयार जिसको चोड़ा है 5.5 इंच अब यहां से हमें इसको कुछ इस तरीके से रखेंगे और उपर के साइट लाइनिंग फेप्रिक रखेंगे और इसको यहां पर स्टिचिंग कर लेंगे थोड़ी से मार्जिन छोड़ते हुए तो दोनों साइट ही हमें थोड़ी थोड़ी मार हो चुकी है अब इसको कुछ तरीके से बलट लेंगे दूसरे साइट बलटने के बाद इसको सीधा कर लेंगे अच्छी तरीके से इसको सेट कर लेना है तो यहां पर देख सकते हैं सेट करने के बाद चारों साइट इसको स्टिचिंग कर लेंगे स्टिचिंग करते हुए इ तो फ्रेंज देखी सकते हैं यहां पर जो हमड़ा बोर्डार है और लगभग यहां पर त्यार हो चुकी है अब उपर वाला पाट त्यार करें के कुछ इस तरीके से त्यार की है अब यहां पर इसको अब यहां पर उपर वाला पाट त्यार करणी है अब यहां पर वाला पाट त्यार करने के एसको डबल फूल्ड करते हुए लगदी है आज के लबा है 16.5 Inch इसको चोड़ा है 8.5 Inch यहां से लेगे 5 Inch और यहां से लेड़ा है 7 Inch 7 इंच पर एक निशनल लगा देंगे, अब यहाँ पर छोटा सा कट लगाएंगे, बीडिल पॉइंट में भी छोटा सा कट लगानी है, और कुछ इस तरीके से इसको खोल लेंगे, अब खोल लेंके बाद यहाँ पर प्लेटेस लगाना स्टार्ट करेंगे, तो फिर जहां तक हमारा कट लगी हुई है, छोटा सा उहाँ तक इस प्लेटेस को डालेंगे, तो प्रेस देखी सकते हैं, यहाँ तक हमारा प्लेटेस लग चुकी है, और एक साइड हमारा प्लेटेस यहाँ पर लग चुकी है, चलिए इस टिजिक कर लेते हैं, अब इस टिजिक भी हो चुकी एपसे फोलो करते हुए दूसरे साइट को प्ले स्कूण कहीं डुपनीट करेंगे चलिए इससको भी खिर अभी कहलेहें तो प्रे तक भी चलिब अभी सब्सक्राइब किया है तो प्लीज चलिब किजिए अगाद पेल नोटिफिकेशन जरूर से प्रेस करना जब भी हम नहीं वीडियो अप्लोट करेंगे सब से पहली बिले आपको तो दीचे वाला पार्ट बड़ा कंप्लीट हो चुकी है अब उपर वाला जो प्लेटेस है उसको अच्छी तरीके से प्रेस करते हुए सेट करेंगे उसके कर लेरी है तो देखी सकते है ऊपर वाला पार्ट भी यहां पर तयार हो चुकी है और इसको अच्छी तरीके से सेट करनेंगे बाद डबल शिलाई यहां पर लगा रही हूं अब इसको यहां से कटिक कर लेते हैं तो कुछ इस तरीके से cutting करने के बाद यहाँ पर जो हमारा border पार्ट है border पार्ट को भी हम देख लेते हैं तो हमारा same same आ चुकी है अब यहाँ पर इसको हम रखेंगे और यहाँ पर इसको stitching कर लेरी है तो अदर के साइड थोड़ी सी इसको fold करेंगे अदर के साइड और इसको सीधा stitching कर लेरी है तो देखे पर इहाँ पर दोनों ही पार्ट हमारा जूर चुकी है अब इसको हम डिजाइन तेयार करेंगे के डिजाइन तैयार करने के लिए झाल चूराए फेब्रिक लेगे और कुछ इस तरीके से फोल्ड करेंगे कुछ इस तरीके से प्लावरह त्यार करनेवाने हैं जो कि बहुत इसी तरीका से बना सकते हैं तो एक हमने बना दी है और भी दूसरे आप सभी को दिखा रही हूँ कैसे बनाते हैं तो ऐसे ही हमें धेर सारे पहले बना के रख लेनी है तो देखे सकते हैं दोनों ही हमारा कम्प्लीट हो चुकी है अब इसको हम फ्लावर त्यार करेंगे फ्लावर त्यार करने के लिए पहले हम यहाँ पर बोती लगा लेते हैं तो पहले हमने दो बोती यहाँ पर लगाई है फिर से हम लगाएगे यहाँ पर एक बोती तो कुछ इस तरीके से बोती लगाने के बाद दूसरे साइड पलटेंगे और यहां पर इसको स्टिजिक कर लेरी है तो देखी सकते हैं कुछ इस तरीके से इसको भी हम स्टिजिक करेंगे तो पहले हमने दो बोती ली है और यहां पर स्टिजिक करेंगे फीर से हम एक मोती लेगे और यहाँ पर इस्टिजिक करेंगे तो दोड़ो ही रेडी हो चुकी है एक्स्टा फेब्रिक एक्स्ट लधागा कटकूर निकाल देनी है कुछ इस तरीके से इसका लूक आ रही है तो यहाँ पर हम धेर सारे बड़ाव के पहले से ही रखे है उसके पाद एहाँ पर सुई धा के बदर से इसको इस डिजिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से इस टिजिक करणा स्टाट करें है और देखी सकते हैं जो हमारा फ्लावर है वो कुछ इस तरीके से बढ़के रेडी होगे एक के उपर एक रखते हुए इस फ्लावर को बनाना है और इस फ्लावर को बनाना काफी आसान है काफी इजी तरीका से आप भी बना सकते है तो चलिए फटापर से इसको कॉप्लीट कर लेंगे अब यहां पर हमें सुःधा का मदद से सरी इस टिजी कर लेंगे इसको बीडिल पॉइट में लगाएंगे कुछ इस तरीके से तो फ्रेस यहां पर इसको रखेंगे और इसको सिल्ला स्टार्ट करेंगे स्विधार के मदद से तो जितला भी हमारा पास फ्लावर पती है उस सब में भी इसको स्टीचिक कर लेंगे पक्का तरीका से जो कि अब धोने के बाद भी यह नहीं निकलता है बहुत ही अच्छी तर सब्सक्राम कराण के लिए को लपेटते हुए इसको तयार कर लेगे, आप रुपाई से भी कर सकते हो एक रूपीयाrot से भी कर सकते हो इस डिजारि का पास कुछ ऐसा बटन नहीं है तो देखी सकते हैं, इसको अब लगाएंगे वीडिल पर लगाने के लिए कुछ इस तरीके से इसको स्टार्ट करेंगे सिलिह तो चारो साइड इसको इस टिजिंग करना है इसलिए इसलिए हैं सब इस फ्लावर हो को ह магазin रही हैं मुझे होने के बाद इसमें और भी खुपसुरत डिजाइन बढ़ाएंगे तो फ्रेंज एक उस तरीके से हम इस लटकन को बढ़ाएंगे और इस लटकन को बढ़ाने के लिए हमने डोरी धागा लिए और यहाँ पर फिर से हम गीट लगा देंगे जो कि आप जब भी डोरी बढ़ाएंगे तो अगर इस तरीके पतले डोरी से आप बढ़ाने के कोशिस करें तो आप जरूर से यहाँ पर गीट लगा दीजियेगा तो कुछ इस तरीके से इस लटकन को हम त्यार करेंगे तो यहां पर दो लटकन हमने लगा दी है और फिर से यहां पर देख लेते हैं तो यहां पर चार लटकन हमने यहां पर लगाई है अब इसको हम जड़ा सा छोटा करेंगे लिए कुछ इस तरीके से इसको स्टार्ट करेंगे और दोनों ही लटकन हमारा तयार हो चुकी है अब इसको लगाएगे अंदर के साइड कुछ इस फ्लाओर के अंदर के साइड इसको लगा देने हैं तो अजो है तो अच्छिक करने के बाद इसको हम आशे तरिके लगाएगे और इसको फाइडल लूड आप सभी को साथ देखाते हैं कयों ब्लाइ जरूर करना चैनिक्स प्रवाच एक वीडियो डेчив ज़िए। चीन इक गाह बताना यूज है,oqu डेब Gentlemen के कामेड़ वे जर्वाता दा